3 नवंबर व्यापार निवेश से लाब के योग है शत्रू परास्त होंगे नौकरी में इंटर्व्यू के योग है कल्यान कारी उपाए दुर्गाजी के दर्शर शुब रहेंगे मित्वन राशी कारे प्रणाली से अधिकारी वर्ग प्रसंद रहेगा मान प्रतिष्था बढ़ेगी नई योजनाय लाब दायक रहेगी दुर्गटना से बचना होगा कीमती वस्तू गुम हो सकती है कल्यान कारी उपाए पीपल को मीठा जल चड़ाए करकराशी धार में क्यात्रा होने के संभावना है सरकारी कारियों में सफलता मिलेगी शत्रू परेशान करेंगे शांत रहे लाब के अफसर बनेगे कल्यान कारी उपाए माता पिता का आशिरवार जरूर ले सीहराशी शुप समाचारों की प्राप्ति होगी कर्यान कारी उपाए शिवजी को दूच चढ़ाए बड़ो का सम्मान करे तुला राशी आए के नए स्त्रोध बनेगे मान प्रतिष्था बड़ेगी शाररिक पीड़ा हो सकती है पराकरम से लाब होगा नए व्यापार आधी के योग बनेगे कल्यान कारी उपाए गरीबों को दान में गर्म वस्त्र दे बात करते हैं व्रश्यक राशी की मेहमान आने का समय है तैयारी रखनी होगी बहुत दिक कार्यों से लाब होगा नए योजनाय बन सकती है चारो तरफ से शुप लाब मिल सकते है कल्यान कारी उपाए बुजुर्गों को प्रणाम कर घर से निकले धनुराशी ग्रहस्ती में सुक, बाधा, कलह, कारक, वातावरन रहेगा जीवन साती का स्वास चिंता दे सकता है कुछ लाब के अफसर बनेंगे कल्यान कारी उपाए शिवजी को दूद, पुश्प चड़ाए मकर राशी पराकरम से लाब बढ़ेंगे आलत से हानिकारक रहेगा शत्रु परिशान करेंगे व्यापार निवेश से लाब होगा कल्यान कारी उपाए बढ़ो की सला कार्य व्यापार में उन्नती दायक होगी कुम राशी दूर से शुप समाचार मिलेंगे विजय मिलेंगी दुष्टो का साथ हानि देगा व्यापार वैवसाय से लाब होगा कल्यान कारी उपाए हनुमान जी को नेविद्य चढ़ाए शुब रहेगा मेन राशी यात्रा लाब दायक होगी अचानक लाब की योग बनेंगे पराकरम से लाब होगा शत्रु प्रताडि कर सकते हैं साथानी आविशक है कल्यान कारी उपाए हनुमान जी को नारिल चढ़ाए